दोस्तों, अभी हाल ही में मैंने martyrs lane नाम की एक ब्रिटिश हॉरर मूवी देखी है जो कि इसी साल रिलीज हुई और इसे रुथ प्लाट ने डायरेक्ट किया है। तो आज के इस वीडियो में हम और आप मिलकर martyrs lane मूवी की कहानी जानते हुए इसके एंडिंग को डिस्कस करेंगे। So now with that said, let's roll the intro. तो फिल्म के ओपनिंग सीन में हम एक फैमिली को देखते हैं जिसमें 10 साल की छोटी बच्ची का नाम ली था और उसकी बड़ी बहन का नाम बेक्स, फादर का नाम थॉमस जो कि एक प्रीस्ट थे और मदर का नाम सारा था। सारा अपने घर के कामों में काफ़ी बिजी रहती थी और टीनेजर बेक्स अक्सर अपने दोस्तों के साथ रहती थी, जिस वजह से ले काफ़ी अकेली अकेली सी रहती थी। इन्हें इनका घर चर्च के द्वारा ही दिया गया था, जहां आसपास चर्च यार्ड में ही ले अपना most of the time spend करती थी। ले अक्सर छोटी मोटी चीज़ें कलेक्ट करती थी, लाइक अ लीफ, फेदर या कोई भी ऐसी चीज़ जो उसे फैसिनेट करती हो। तो एक सुबह हम ले को अपनी माँ के पास ही देखते हैं, जिन्हें वो छिपकर घूर रही थी, एज if वो उनसे डर रही हो। ले की मदर सारा भी ले को देखकर उसे अपने पास नहीं बुलाती, इंस्टेड वो उसे इग्नोर करती है। सारा अपने ही किसी दुख से परेशान नजर आ रही थी और ले उन्हें रोते हुए देखती है। उस रात ले को ऐसा फील होता है एज if कोई डार्क शैडो उसे स्टेयर कर रही हो, लेकिन लाइट करने पे वहां कोई नहीं था। वेल नेक्स्ट डे सारा ले को उठाने आती है और यहाँ ले का ध्यान अपने मदर के लॉकेट पर जाता है, जिसमें से उसे कुछ अजीब सी आवाजें सुनाई दे रही थी। जब सारा नहाने के लिए जाती है तो ले चुपके से उनका लॉकेट उठा लेती है। ले जब उस लॉकेट को ओपन करती है तब उसे उसके अंदर हेयर लॉक यानी बालों का गुच्छा मिलता है। ले को कोई आइडिया नहीं था कि ये हेयर लॉक उसकी मदर ने अपने लॉकेट में क्यों रखा था और ये किसका था। ले इस लॉकेट को वापस रखने जा रही होती है कि सारा वॉशरूम से बाहर आ जाती है और डांट पड़ने की डर से ले यहाँ से भाग जाती है। नाउ दोपहर को चर्च में प्रेयर के समय जब सारा को पता चलता है कि उसका लॉकेट खाली है तब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और वो बीच प्रेयर में ही घर चली जाती है। घर आकर सारा पूरा घर उलट पलट कर देती है, लेकिन उसे वो हेयर लॉक नहीं मिलता। ले अपनी मदर को दरवाजे के पीछे से ही देख रही थी और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर सारा एक मामूली से बालों के गुच्छे के लिए इतना परेशान क्यों हो रही है। थोड़ी देर कोशिश करने के बाद सारा रुक जाती है और वो रोने लगती है। इस पॉइंट पे ले को लगता है कि मे बी उसे वो हेयर लॉक वापस लॉकेट में डाल देना चाहिए, इसलिए रात को वो सारा के रूम में चुपके से जाती है और उस लॉकेट को ढूंढ कर उसमें हेयर लॉक को वापस रखने ही वाली होती है कि तभी सारा करवट लेती है और ले डर के मारे उस हेयर लॉक को विंडो से बाहर फेंक देती है। एनीवेज, अगले दिन हम ले को प्लेग्राउंड में देखते हैं जहां ले को अपनी मदर के लिए बुरा लग रहा था क्योंकि उसकी बेवकूफ़ी की वजह से वो उदास थी। तभी वहां बेक्स आती है जो ले को बताती है कि अब घर जाने का समय हो गया है। बेक्स, ले और उनका पेट डॉग मिली प्लेग्राउंड खेलने आए थे और खेलते खेलते इन्होंने यहाँ काफ़ी समय बिता लिया था। इसीलिए बेक्स डिसाइड करती है कि वो घर एक शॉर्टकट रास्ते से जाएगी ताकि ये लोग घर जल्दी पहुंच सके। बेक्स रोड से न जाकर फॉरेस्ट से होते हुए एक छोटे रास्ते को पकड़ती है और वो तीनों उसी रास्ते पे चल देते हैं। अब रास्ते में जाते वक्त मिली अचानक ही एक डायरेक्शन में भाग जाती है और बेक्स उसके पीछे उसे पकड़ने दौड़ती है। ऐसे में वो ले को पीछे ही भूल जाती है और ले बिल्कुल अकेली हो गई थी। अब क्योंकि ले इतनी छोटी थी उसे आगे का रास्ता नहीं पता था और शायद वो खो गई थी। ले फॉरेस्ट से बाहर निकलने के लिए आगे बढ़ने लगती है, जहां उसे एक बच्ची दिखाई देती है जो कि एक पेड़ के पीछे छिपी हुई थी। इस बच्ची ने एंजल का कॉस्ट्यूम पहना हुआ था और देखने में भी वो किसी एंजल से कम नहीं लग रही थी। ले को लगता है कि ये बच्ची भी उसकी तरह खो गई है, इसलिए ले उसके पास जाकर उसे हिम्मत रखने के लिए कहती है। ले उस बच्ची से कहती है कि वो उसके घर आकर उसके साथ खेल सकती है और वो उसे अपने पेट रैबिट से भी मिलाएगी। इतने में बेक्स ले को ढूंढते हुए यहाँ आ जाती है और उसे अपने साथ चलने को कहती है। लेकिन यहाँ हैरानी की बात यह थी कि दूसरी बच्ची ऑल ऑफ अ सडन ही यहाँ से गायब हो चुकी थी। ले बेक्स को उस बच्ची के बारे में बताती है और उसी के बारे में सोचते हुए ये लोग घर पहुंचते हैं। खैर, उस रात ले अपने रूम के खिड़की पर एक परछाई नोटिस करती है और पास आने पर वो देखती है कि यहाँ और कोई नहीं बल्कि फॉरेस्ट वाली ही बच्ची थी। ले विंडो ओपन कर देती है और वो बच्ची अंदर आ जाती है। ले और वो बच्ची साथ में खेलते हैं और बातें वगैरह करते हैं, जहां वो बच्ची ले को कुछ फनी स्टोरी सुनाती है। जाने से पहले वो बच्ची ले से एक वियर्ड चीज कहती है, विच वॉज तुम जो ढूंढ रही हो वो तुम्हारे बैकयार्ड में है। अब इससे पहले ले उस बच्ची से कुछ और पूछ पाती, वो बच्ची यहाँ से चली जाती है। ले को समझ नहीं आता कि वो बच्ची किस चीज़ की बात कर रही थी, बट she thinks कि मे बी बैकयार्ड में उसे वही हेयर लॉक मिल जाएगा। इसीलिए वो बैकयार्ड में उसी स्पॉट पर जाकर खोजबीन करना शुरू करती है, जहां उसे वो हेयर लॉक तो नहीं मिलता, लेकिन उसे एक पुराने कप में एक एल लेटर का बीड यानी ब्रेसलेट का एक हिस्सा मिलता है। ले इसे अपने पास रख लेती है और इसे अपने कलेक्शन में इंक्लूड कर लेती है। मॉर्निंग में हम सभी को एक साथ ब्रेकफास्ट करते हुए देखते हैं, जहां ले अपनी फैमिली को वही फनी स्टोरी सुनाने लग जाती है जो कि वो बच्ची उसे सुनाई थी। ले वाज एक्सपेक्टिंग कि सभी इन फनी स्टोरीज को सुनकर खुश हो जाएंगे, लेकिन वो लोग ये स्टोरीज सुनकर शॉक्ड नजर आ रहे थे। इनफैक्ट ले की मदर काफी सैड हो जाती हैं। बेक्स ले से पूछती है कि उसे ये स्टोरीज किसने सुनाई, लेकिन ले उसे कुछ नहीं बताती। तो दोपहर को सारा की एक फ्रेंड कायला अपने एक साल के छोटी बच्ची के साथ यहाँ रहने आती है। ले जल्दी उस बच्ची की अच्छी दोस्त बन जाती है और वो उसके साथ टाइम स्पेंड करने लगती है। वेल, रात को फिर ले के रूम में वो स्ट्रेंज बच्ची आती है और वो दोनों एक दूसरे से बातें करते हैं। बात बात में ले उसे बताती है कि उसकी मदर सारा का एक स्वेटर है जो कि उनका फेवरेट है, लेकिन उसका टॉप बटन हमेशा टूट जाता है और कहीं खो जाता है। उसने कई बार खुद उनके लिए उस स्वेटर पे बटन स्टिच करने की कोशिश करी है, but for no certain reasons button कहीं खो ही जाता है। ऐसे में ये बच्ची ले से कहती है कि वो जिस चीज़ को ढूंढ रही है वो उसे घर की खिड़की के नीचे मिलेगी। वो बच्ची ले से कुछ और कहना चाह रही थी, लेकिन तभी कायला की बेटी के रोने की आवाज़ आने लगती है, जिससे ले का ध्यान बढ़ जाता है और वो कायला के रूम की तरफ चली जाती है। वापस आकर वो देखती है कि वो स्ट्रेंज बच्ची उसके रूम से जा चुकी थी, पर ले उसकी बात नहीं भूली थी और वो उसके क्लू के मुताबिक ही खिड़की के नीचे खोजबीन करती है। ले को यहाँ एक ओल्ड डॉल मिलती है जिसमें एक पुराना सा बटन रखा था। ले को रियलाइज होता है कि ये बटन उसकी मदर सारा के फेवरेट स्वेटर का ही था जो कि काफी पहले से मिसिंग था। यहाँ उसे एक और बीड भी मिलता है जिस पर ए लिखा हुआ था। ले इसे भी अपने कलेक्शन में शामिल कर लेती है और उस बटन को सारा के स्वेटर पे स्टिच कर देती है। नाउ इसी तरह वो स्ट्रेंज लड़की रोज रात ले से मिलने आती थी और उसके लिए एक क्लू छोड़कर जाती थी। उनकी बातों के दौरान वो स्ट्रेंज लड़की ले को बताती है कि वो एक एंजल है, बट ले को उसके पास से पॉजिटिव वाइब्स नहीं आती थी। इनफैक्ट उसे उसकी प्रेजेंस काफ़ी कोल्ड और निगेटिव लगा करती थी। एक रात को ले उस लड़की से कहती है कि उसका एक दांत टूट गया है और हमेशा की तरह जाने से पहले वो लड़की ले को बताकर जाती है कि तुम जिस चीज़ को ढूंढ रही हो वो किचन के शेल्फ पे रखा है। ले सुबह किचन में खोजबीन करने लगती है जब अचानक ही उससे बाई एक्सीडेंट एक पॉट गिर जाता है जिसके अंदर किसी के मिल्क टीथ रखे हुए थे। यहीं उसे एक और बीड भी मिलता है। सारा इस पॉट और इन मिल्क टीथ को देखकर काफ़ी रोने लगती है। अब ले को लगता है कि शायद ये पॉट सारा का फेवरेट था जिसके टूट जाने पर सारा रोने लगी है और अब ले डर जाती है कि शायद सारा उसे डांटने भी वाली है। बट टू हर सरप्राइज दोपहर को सारा ले को अपने रूम में पहली बार बुलाती है और उसे थैंक्स करती है उस बटन के लिए जो कि उसने स्वेटर पे स्टिच किया था। ले इसे बहुत खुश हो जाती है और उसका दिन हैप्पीली बीतता है। लेकिन रात को एक इंसिडेंट हो जाता है। कायला की बेटी अचानक ही चोक करने लग जाती है क्योंकि उसने कुछ निगल लिया था जो कि उसके गले में अटक गया था। सारा के काफी टैप करने के बाद वो बच्ची कफ करती है और उसके गले से एक बटन बाहर आता है और ये वो ही बटन था जो कि ले ने सारा के स्वेटर पे स्टिच किया था। ले उस बटन को उठा लेती है और बैकग्राउंड में हम उसी स्ट्रेंज लड़की को ले के पीछे खड़े हुए देखते हैं। अब ऑब्वियसली नेक्स्ट डे कायला अपनी बेटी के साथ यहाँ से चली जाती है क्योंकि उसके हिसाब से उसकी बेटी का यहाँ रहना खतरे से खाली नहीं था। उस रात वो स्ट्रेंज लड़की फिर से ले के रूम में अपीयर होती है और इस बार ले उस लड़की से पूछती है कि आखिर वो कौन है और वो सिर्फ उसे ही क्यों दिखाई देती, जिस पे वो लड़की बताती है कि वो ले की गार्डियन है, जिस पर ले उसे प्रूव करने के लिए कहती है। वो स्ट्रेंज लड़की ले को अपना बैक दिखाती है जिस पर उसके विंग्स लगे हुए थे, लेकिन ले यहाँ विंग्स के नीचे वुंड नोटिस करती है जिस पर कीड़े लग रहे थे। ले ये सब देखकर काफी डर जाती है लेकिन वो उसे भाग नहीं सकती थी। आज रात जाने से पहले वो बच्ची ले को बताती है कि अपने नेक्स्ट क्लू के लिए उसे गार्डन में लगे पेड़ पर चढ़ना होगा। तो नेक्स्ट मॉर्निंग ले उस पेड़ पर चढ़ जाती है जहां उसे एक और बीड मिलता है जिस पर एच लिखा हुआ था। ले इस बीड को लेने के चक्कर में पेड़ से नीचे गिर जाती है लेकिन उसे सीरियस चोट नहीं आती। थॉमस ले की पट्टी कर देते हैं और उसे पूछते हैं कि वो पेड़ पे क्या कर रही थी, लेकिन ले यहाँ उन्हें कुछ नहीं बताती। नेक्स्ट सीन में हम रात को फिर एक बार उस स्ट्रेंज लड़की को ले के साथ देखते हैं जहां आज वो ले से एक डील करने आई थी। वो ले को बताती है कि अगर वो ले को उसका नाम ढूंढने में हेल्प करेगी तो वो ले को हेयर लॉक का लोकेशन बता देगी। जाने से पहले वो martyrs lane नाम की जगह के बारे में बताती है जहां बोर्ड के पीछे ले को उसका नेक्स्ट क्लू मिलेगा। वो लड़की ले के कान में ये भी बोलती है कि सारा ले को पसंद नहीं करती और ऐसा इसीलिए क्योंकि वो ले की जगह किसी और को जिंदा देखना चाहती थी। ले को इस लड़की की बातें बिल्कुल पसंद नहीं आ रही थी और वो गुस्से में उसे विंडो से धक्का दे देती है, लेकिन वो लड़की गिरते वक्त बिल्कुल भी डर नहीं रही थी। तो अगली सुबह हम सारा को देखते हैं जिसे थॉमस की कलीग लिलियाना के पास जाना था टू सेंड सम बिल्स। सारा अपने साथ ले को भी ले जाती है और बिल्स डिलीवर करने के बाद यहाँ फ्रेडी नाम का बंदा अपनी वाइफ के साथ आता है जो कि लिलियाना का बेटा था। फ्रेडी कई सालों बाद यहाँ आया था और उसे देखकर सारा के चेहरे का रंग एकदम से उतर जाता है और लिलियाना भी फ्रेडी को सारा के सामने देखकर काफ़ी चिंतित नजर आती है। घर वापस आकर सारा काफ़ी बीमार हो जाती है और ले अपनी मदर को ऐसे परेशान देखकर उदास हो जाती है। ले डिसाइड करती है कि वो जल्दी जल्दी उस हेयर लॉक को ढूंढ कर सारा के लॉकेट में डाल देगी ताकि सारा खुश हो जाए। इसलिए रात को वो martyrs lane पहुंच जाती है और वहां बोर्ड के पीछे उसे एक और बीड मिल जाता है विथ अल्फाबेट सी। ले इसे लेकर घर की तरफ चल देती है, लेकिन रास्ते में उसे आस्थमा का अटैक आ जाता है। अब क्योंकि वो घर से जल्दबाजी में निकली थी तो वो अपना इन्हेलर भी लेना भूल गई थी। ले स्ट्रगल करते हुए किसी तरह अपने घर तक पहुंचती है जहां बेक्स उसे देख लेती है और उसे इन्हेलर देकर संभाल लेती है। बेक्स ले को उसके रूम में ले जाती है और उसे पूछती है कि वो कहाँ गई थी। ले बेक्स को सब कुछ सच सच बता देती है और उसे वो बीड्स भी दिखाती है जिन पर लेटर्स लिखे हुए थे। Now for some reason Bex ले के पास इन चीज़ों को देखकर एकदम से ही डर जाती है और उसके हाथ पैर कांपने लगते हैं। वो ले से कहती है कि उसे इन बीड्स और अपने बाकी कलेक्शन से पीछा छुड़ाना होगा। बेक्स इन्हें अगली मॉर्निंग ही दफना देने का प्लान बनाती है और वो ले से कहती है कि वो कभी भी इसके बारे में किसी से भी कोई जिक्र ना करे। बेक्स इतना ज़्यादा परेशान हो चुकी थी कि वो आज ले के रूम में ही सोने का डिसाइड करती है। तो नेक्स्ट मॉर्निंग बेक्स कॉलेज आने से पहले ले के कलेक्शन बॉक्स को बरी कर देती है एंड देन वो और थॉमस चले जाते हैं। यहाँ ले अपने विंडो से देख लेती है कि बेक्स ने वो बॉक्स कहाँ दफनाया है और इसके बाद उसे बेक्स के रूम में ही कुछ अजीब नोटिस होता है। बेक्स के ड्रॉअर से एक धागा बाहर आ रहा था जिसे खींचने पर ले को एक ब्रेसलेट मिलता है जिस पर ठीक वैसे ही बीड्स लगे हुए थे जैसे ले को अब तक उस स्ट्रेंज लड़की के बताए हुए लोकेशंस पर मिल रहे थे। ले फौरन गार्डन की तरफ भागती है और अपना बॉक्स मिट्टी से बाहर निकालती है और अपने बाकी के बीड्स को इन ब्रेसलेट के बीड्स से मिलाकर कोई नाम बनाने की कोशिश करती है। काफी कोशिश करने के बाद ले एक सेंसिबल नाम बना पाती है विच वाज रेचल। अब जैसे ही ले इस नाम को पुकारती है उसके सामने ही उसे वो हेयर लॉक मिल जाता है। सारा भी तब तक ले के रूम में आ चुकी थी और वो इस हेयर लॉक को देखकर काफी उदास हो जाती है और रोने लगती है। ऐसे में ले सारा के सामने सच बता देती है कि उसने ही इस हेयर लॉक को खो दिया था। वो सारा से कहती है कि उसने बहुत मुश्किल से इसे ढूंढा है और वो जानना चाहती है कि ये किसके बाल हैं। अब यहाँ हमें इस फैमिली की एक डार्क हिस्ट्री पता चलती है। सारा ले को बताती है कि उसकी एक बड़ी बहन भी हुआ करती थी जिसका नाम रेचल था। बेक्स के कुछ साल बाद ही रेचल का जन्म हुआ था। रेचल सबकी लाडली थी, स्पेसिफिकली सारा की, और सारा हमेशा रेचल को अपने पास रखती थी। रेचल उसके स्वेटर के टॉप बटन से खेला करती थी, उसके मिल्क टीथ को सारा ने संभाल कर रखा था और उसके लिए एक ब्रेसलेट भी बनाया था।
इसी तरह समय गुजरता रहा और सारा एक बार फिर माँ बनने वाली थी जब उसके पेट में ले थी। सारा सेवन मंथ्स प्रेग्नेंट थी और रेचल की कॉस्ट्यूम पार्टी थी जिसके लिए उन्होंने रेचल को एक एंजल की तरह तैयार किया था। बट उस दिन एक एक्सीडेंट हो गया। रेचल अपनी साइकिल से martyrs lane के पास घूम रही थी जब एक कार ने उसे टक्कर मार दी और यहाँ हम देखते हैं कि इस कार का ड्राइवर और कोई नहीं बल्कि फ्रेडी था। नो वंडर वो लोग इतने अनकंफर्टेबल हुए थे जब मीट करे थे। नाउ ये सब कहानी सुनाने के बाद सारा और ले के सामने रेचल आ जाती है और ले रियलाइज करती है कि रेचल ही वो स्ट्रेंज लड़की थी जो उसे डेली नाइट विजिट किया करती थी। सारा रेचल को देखकर खूब रोती है और उसे गले लगा लेती है। सारा रेचल को लेकर विंडो की तरफ चली जाती है और एक लास्ट बार वो ले को देखकर आई लव यू बोलकर रेचल को लेकर विंडो से नीचे कूद जाती है। इसके बाद हम कुछ दिन आगे का सीन देखते हैं जहां थॉमस घर चेंज करने की तैयारी में लगा हुआ था और यहाँ ले अपने रूम से एटिक की तरफ जाती है जहां उसे सफ़ेद पर्दों के पीछे सारा और रेचल एक साथ पियानो प्ले करते हुए दिखते हैं और ले उन दोनों को देखकर खुश होती है। मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी martyrs lane की कहानी एंड I know आप सबके मन में इस फिल्म की एंडिंग को लेकर थोड़े बहुत क्वेश्चंस आ रहे होंगे। वेल, कहानी जानकर एक बात तो क्लियर है कि सारा अपनी बेटी रेचल को बहुत प्यार करती थी और उसकी मौत की वजह से ही वो हमेशा उदास रहती थी। फिल्म के एंडिंग में जब सारा रेचल को देखती है तो वो शायद समझ जाती है कि रेचल सारा के लिए ही आज तक भटक रही है और उसने उससे मिलने के लिए ही ये सब किया। सारा को एहसास हो गया था कि रेचल तो इस दुनिया में नहीं आ सकती और उसकी आत्मा को शांति दिलाने का कोई तरीका नहीं है, इसीलिए वो खुद को रेचल को सौंप देती है और उसके साथ उसकी दुनिया में चली जाती है। अब आपको वो सीन याद होगा जब कायला की बेटी उस बटन की वजह से चोक करने लग गई थी और हम बैकग्राउंड में रेचल को देखते हैं। वेल, सारा को शायद यहाँ से समझ में आ गया होगा कि रेचल क्या क्या कर सकती है और इससे ले और उसके बाकी फैमिली मेंबर्स पे भी खतरा हो सकता है क्योंकि रेचल किसी को कुछ भी कर सकती है। शायद इसीलिए सारा ने रेचल के साथ खिड़की से कूदने का कदम उठाया। एक और छोटी सी डिटेल जिसपे कई लोगों का मानना है कि सारा की डेथ नहीं हुई थी। यस, ये वो वाला सीन है जो कि सारा और रेचल जंप करती है उसके बाद जस्ट आता है, जिसमें ले नींद से जागती है और लोग अज्यूम करते हैं कि ये ले का नाइटमेयर था। लेकिन मूवी के लास्ट सीन में हम सारा और रेचल की घोस्ट को एक साथ देखते हैं जो कि हमारी कंफ्यूजन क्लियर करता है। स्टिल मेनी पीपल बिलीव कि ये सब बस एक नाइटमेयर ही था, बट मैं पर्सनली मानता हूँ कि सारा भी लास्ट में मर गई, यानी कि वो रेचल के साथ रीयूनाइट हो गई। martyrs lane रुथ प्लैट की लेटेस्ट हॉरर मूवी है और ये कोई कैजुअल हॉरर मूवी नहीं है जिसमें जंप स्केयर्स हो या creepy children. Usually horror movies adult के व्यू से दिखाई जाती हैं जिसमें मेन लीड किसी डीमन के बारे में पता करता है एंड फाइनली उसे ख़त्म कर देता है। लेकिन ये मूवी हॉरर के रियलिस्टिक एस्पेक्ट को दिखाती है जो कि है past can be haunting. Movie काफ़ी हद तक सिमिलर है पेपर हाउस की तरह, जहां हम सेम हॉन्टिंग पास्ट के थीम को देखते हैं और एक छोटी लड़की की नज़र से इन चीज़ों को समझते हैं। यहाँ क्या रियल है और क्या इमेजिनेटिव, कई बार इसका पता लगाना काफ़ी कंफ्यूजिंग हो जाता है। तो बस यही थी martyrs lane की एक्सप्लेनेशन और मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल Haunting Tube को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं। पीस।